Welcome back, मैं हूं और आज के स्टूडेंट बात करने वाले class ten term two math exam के बारे में। काफ़ी बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं कि कौन सा चैप्टर पहले करें। सबसे पहले मैं आपको फटाफट एक रैपिड इन्फॉर्मेशन देता हूं रिगार्डिंग द चैप्टर, कौन कौन से चैप्टर आपके कितने कितने नंबर के आ रहे हैं। फिर एक बार फटाफट बातें करते हैं कि आपका previous year paper, sample paper, NCERT, RS, NCERT example आपको सबसे पहले क्या चीज़ें फोकस करनी है। और गाइस सबसे पहले आ, बात करते हैं जो आपका एल्जेब्रा है वो आपका टेन मार्क्स का आ रहा है, जिसमें आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन और एपी आपका आ रहा होगा। नेक्स्ट आपका जो ज्योमेट्री वो नाइन मार्क्स का आ रहा है, जिसमें आपका सर्किल और कंस्ट्रक्शन आ रहा होगा। नेक्स्ट आपका जो ट्रिग्नोमेट्री वो आपका सात नंबर का आ रहा है, ठीक है, एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, ठीक है, वो आपका यार सात नंबर का आ रहा है। मेंसुरेशन आपका सिक्स मार्क्स आ रहा है, जिसमें आपका सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम, काफी ज्यादा बच्चों बहुत ज्यादा डर लगता है इस चैप्टर से। मैं आपको बताता हूं कि आपको इस चैप्टर कैसे पढ़ना है। नेक्स्ट आपका स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी आपका एट मार्क्स का आ रहा है, जिसमें आपका स्टैटिस्टिक्स आ रहा होगा। ओके, ये आपका कंप्लीट जो बनता है ये ओवरऑल आपका 40 मार्क्स का बनता है। सबसे पहले बात करते हैं कि आपके जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो आपके किस चैप्टर में से आ रहे होंगे। जो आपके फोर मार्क्स से जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो आपके AP circle, some application of trigonometry और आपका सरफेस एरिया में से आ रहे होंगे। ओके, सबसे पहले बात करते हैं आपको चैप्टर को कैसे डिवाइड करना है, चैप्टर को किस तरीके से पढ़ना है। देखो आपका जितना भी टाइम अभी है उन टाइम में, उस टाइम में आपको चैप्टर को डिवाइड करना, मतलब एक इजी चैप्टर पकड़ लो, एक टफ चैप्टर, ठीक है। टफ चैप्टर जो आपको टफ लगता है वो आप पकड़ो, एक इजी चैप्टर पकड़ो, दोनों को कंबाइन करो। एक डे में आपको इजी चैप्टर और टफ चैप्टर कॉम्बिनेशन से पढ़ना है, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं आपको थोड़ा सा डिस्कस करूं, थोड़ी सी आपको डिटेल बनाने की कोशिश करूं, तो आपका स्टैटिस्टिक्स आपको सबसे पहले पकड़ लेना, ये आपका आठ नंबर का आ रहा है, ठीक है। चाहे इसमें लॉन्ग क्वेश्चन नहीं बनना, बट ये बहुत इजी, मतलब आप क्या करोगे यार, अगर आपने क्वेश्चन समझा तो आप फॉर्मूला लगाओगे, चीज आपकी क्लियर, ठीक है। ये चैप्टर आपको पकड़ना है, इसके साथ आपको कौन सा चैप्टर पकड़ना है, सम एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, ठीक है। इसमें आपने दो तीन क्वेश्चन, ठीक है, अच्छे से एक बार आपने एनसीईआरटी के गो थ्रू कर लिए, आपने, ठीक है, चार पांच क्वेश्चन आपने एनसीईआरटी एग्जाम्पल लगा लिया, आपको एक आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इजी चैप्टर और टफ चैप्टर कॉम्बिनेशन करना है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं, ऐसे काफी ज्यादा चैप्टर हैं जो आपको थोड़े से कम समझ आते होंगे, आपको नहीं आते दो तीन चैप्टर, तो उनके आप सबसे पहले फटाफट वन शॉट देखिए, ठीक है। वन शॉट देखने से आपको चीजों का आइडिया लग जाएगा कि कौन कौन सी चीजें किस तरीके से मैनेज हो रही है। देखो एक चीज क्या है, एग्जाम में कुछ नहीं करके आने से बढ़िया है कुछ करके आ जाओ, ठीक है। कहने का मतलब ये है, अगर आप कोई क्वेश्चन छोड़ देते हो तो उसकी जो प्रोबेबिलिटी की नंबर लाने की वो जीरो हो जाएगी, ठीक है। अगर आप कोई क्वेश्चन कर देते हो वहां पे आपको प्रोबेबिलिटी कि हाँ वहां पे आपको नंबर मिल सकता है, ठीक है। ऐसा काफी बार होता है यार, स्टेप मार्किंग में अगर आप फॉर्मूला लिखते हो तो आपको एक नंबर वहां पर मिल जाता है। तो यार आपको जो सरफेस एरिया वाला चैप्टर है ना, उसमें आपको अच्छे से फॉर्मूले रिवाइज करके चले जाने हैं, बढ़िया तरीके से आपको चीजें गो थ्रू करके चली जानी है। जो क्वेश्चन नहीं आता है, ठीक है, जो आपको चैप्टर्स नहीं आते, जो क्वेश्चन नहीं आते, उनके एक बार वन शॉट देखो फटाफट, ठीक है। एक सैंपल पेपर जरूर लगाओ, प्रीवियस ईयर पेपर फटाफट करके आपको इस टाइम प्रीवियस ईयर पेपर कर लेना है एग्जाम से पहले। डेफिनेटली काफी ज्यादा टाइम है, हम अब भी स्कोर कर सकते हैं अच्छा खासा, ठीक है। मोरल बिल्कुल भी डाउन नहीं करना है अपना, और इतने ज़्यादा टाइम में आप, आप सच में एक अच्छा स्कोर कर पाओगे, ठीक है। सबसे पहले वो चैप्टर उठाओ जो आपको अच्छे से आते हैं, उनको और पक्का कर लो। सपोज करो अगर आपके सात चैप्टर आ रहे हैं तो उन सात चैप्टर में यार पांच चैप्टर ऐसे हो कि उन पांच चैप्टर में से हम पूरा अच्छे से बढ़िया तरीके से कर रहे हैं। तो एनसीईआरटी और एनसीईआरटी एग्जाम पर आपकी की होनी चाहिए। वन शॉट एक बार आप चैप्टर का देख लो, क्वेश्चन लगाओ, कॉन्फिडेंस आ जाए, कोई भी दिक्कत वाले होने प्लस एग्जाम्पल पर। काफ़ी बच्चों की ये, ये भी कंफ्यूजन रहती है कि जी भैया पासिंग क्राइटेरिया क्या है, पास कैसे मतलब कितने नंबर पर पास होंगे। देखो जो आपका पासिंग क्राइटेरिया आपके बाद जो होगा वो आपका term first and term second दोनों का मिलाकर होगा। अगर आपके टर्म फर्स्ट में काफ़ी ज़्यादा अच्छे नंबर है, टर्म सेकंड में अगर आपके कम नंबर आएंगे तो आप दोनों के मिलाकर पास हो जाओगे। मतलब आपको total term first and term second thirty three percent आपको लाना है, ठीक है। जो भी आपकी परसेंटेज बनेगी वो term first and term second मिलाकर बनेगी। तो मैथ का पासिंग क्राइटेरिया जो वो थर्टी थ्री परसेंट है, term first plus term second दोनों का मिलाकर। तो कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। गो थ्रू करो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन गो थ्रू करो, ठीक है। एक बार वन शॉट जरूर देखना, अगर आपको कोई भी चैप्टर के बारे में डिटेल नहीं है, कुछ ही पता नहीं, तो वन शॉट देखकर आप एग्जाम में कुछ ना कुछ करके एक अच्छा खासा स्कोर डेफिनेटली ला सकते हो। सो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी। ये को आपको कुछ क्विक रिवीजन आपको बताना था कि आपको कैसे कैसे चीज़ों को रिवाइज करना है और पढ़ते रहना है, और डेफिनेटली आपका पेपर काफ़ी ज़्यादा अच्छा जाने वाला है। All the best everyone, bye bye, take care, good bye, bye bye bye.